नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे मृदा संसाधन क्या होता है इसके बारे में, इसकी विशेषताओं के निर्माण के बारे में। मृदा संसाधन, मृदा प्राकृतिक वातावरण का एक महत्वपूर्ण घटक है जो एक संसाधन के रूप में अन्य संसाधनों को प्रत्यक्ष रूप से आधार प्रदान करती है। हम ये कह सकते हैं कि जो मिट्टी है वो हमारे लिए एक संसाधन है, प्लस ये संसाधनों को आधार प्रदान करती है। आधार प्रदान किस प्रकार कर रही है? जैसे फ़सलें हैं, भोजन हमें फ़सलों से प्राप्त होता है और जो फ़सलें हैं, पौधे जो उगते हैं वो किसमें उगते हैं? मिट्टी में उगते हैं। तो मिट्टी जो है वो अन्य संसाधनों को भी आधार प्रदान करती है। धरातल पर स्थित ढीले तथा महीन कणों से निर्मित एक पतली परत जिसमें विभिन्न खनिज के कण, ह्यूमस, आर्द्रता, वायु आदि संयुक्त होते हैं, मृदा कहलाती है। यदि हम मृदा को परिभाषित करें तो देखेंगे कि धरातल पे ढीले तथा महीन कणों से निर्मित एक पतली परत जो है वो मृदा है और इस मृदा में विभिन्न खनिजों के कण होते हैं जो इसे अपने मूल चट्टान से प्राप्त होते हैं। ह्यूमस होता है जो जैविक तत्वों से प्राप्त होता है, आर्द्रता जल के रूप में, वायु आदि जो है इसमें होते हैं। इसकी एक परिभाषा अमेरिकन जो विद्वान हैं डॉक्टर बेनेट, उनके द्वारा दी गई है। उनके अनुसार धरातल पर मिलने वाले असंगठित पदार्थों की ऐसी परत जो मूल चट्टान एवं वानस्पतिक संयोग से बनती है, मिट्टी कहलाती है। इन्होंने बताया कि यह असंगठित पदार्थों की परत है। तो जो मिट्टी है वो असंगठित होती है, संगठित नहीं होती है और इसका निर्माण जो है मूल चट्टान से, पेरेंट रॉक से होता है, प्लस वानस्पतिक संयोग। जो वनस्पति है, पेड़ पौधे हैं, जब उसमें गिर जाते हैं, नष्ट होके मिट्टी में नष्ट होते हैं तो वो जैविक पदार्थों की आपूर्ति करते हैं। तो इनके संयोग से जो असंगठित पदार्थों की एक परत का निर्माण होता है उसे मृदा कहा जाता है। मृदा की प्रमुख संगठक, मृदा के संगठक की संरचना का अध्ययन उसके लंबवत संस्तरों के माध्यम से किया जाता है। मृदा के ऊपरी भाग से नीचे तक के जो संस्तर होते हैं उनको मृदा परिच्छेदिका कहते हैं। तो जो मृदा का अध्ययन हम करते हैं तो वो दो प्रकार से किया जाता है। एक तो होता है कि उसका क्षैतिज और एक होता है उसका लंबवत। जब क्षैतिज अध्ययन हम करते हैं तो हम उसका प्रादेशिक अध्ययन करते हैं कि, कि विभिन्न प्रदेशों में किस प्रकार की मृदा पाई जा रही है। और जो उसका लंबवत अध्ययन जो किया जाता है उसके द्वारा जो मिट्टी है उसका संगठन किस प्रकार का है, उसकी संरचना किस प्रकार की है। तो जो मिट्टी के ऊपर जो मिट्टी है उससे लेके नीचे तक के जो विभिन्न स्तर पाए जाते हैं मृदा में, उन सभी स्तरों को मृदा प्रच्छेदिका कहा जाता है।
इसके संपूर्ण विस्तार को दो भागों में विभाजित किया जाता है। फर्स्ट वनस्पति मंडल और सेकंड होता है मृदा मंडल। जो वनस्पति मंडल है उसके चार प्रमुख स्तर होते हैं, वृक्ष स्तर, झाड़ी स्तर, शाक स्तर और भूतल स्तर। मृदा मंडल की जो रचना है वो दो उपमंडलों से होती है, उपरिवर्ती मृदा मंडल और उपमृदा मंडल। मृदा की प्रमुख संगठक कि मृदा का जो संगठन हुआ है वो किन किन तत्वों से मिलकर होता है, उन्हें मृदा के संगठक कहा जाता है। सबसे पहला इसमें है जैविक पदार्थ। जैविक पदार्थ पोषक तत्वों के स्रोत होते हैं। जैविक पदार्थों के अंतर्गत जीवित पौधे एवं जो जंतु हैं उनके मृत तथा अपघटित जो अवशेष जो है, अंश जो होते हैं जो कि मृदा में गिर जाते हैं, उनको शामिल किया जाता है। मृदा में निवास करने वाले जीवों के कुछ पक्ष मिट्टियों के गुणों तथा विशेषताओं के विकास के लिए अति महत्वपूर्ण होते हैं। तो मृदा में जो जैविक पदार्थ है, जो जीव पाए जाते हैं, वो किसी भी मिट्टी के जो विकास को प्रभावित करते हैं और इनके द्वारा मृदा जो है उपजाऊ बनती है, उसे ह्यूमस प्राप्त होता है। अगला जो संगठक जो है वो है अजैविक पदार्थ या खनिज पदार्थ। मृदा का निर्माण मूल चट्टानों से होता है। इस प्रकार खनिज पदार्थ मृदा के निर्माण में अति महत्वपूर्ण घटक होते हैं क्योंकि मृदा निर्माण में सहायक होते हैं। तो कोई भी जो मिट्टी है वो चट्टानों के टूटने से अपखंड जो विखंडन जो है उससे बनती है। विखंडन के द्वारा जब चट्टानें छोटे छोटे कणों में टूट जाती है और धीरे धीरे क्या है कि वो आगे भी टूटती रहती है और इन्हीं कणों में जब वानस्पतिक अंश मिल जाते हैं और इनके सहयोग से मृदा का निर्माण हो जाता है। तो कोई भी चट्टान जिससे कि मिट्टी का निर्माण हुआ है उस चट्टान में जिस खनिज पदार्थ की अधिकता होगी उसी खनिज पदार्थ की अधिकता उस मृदा में भी पाई जाती है। तो ये खनिज कौन कौन से होते हैं? इनमें hornblende, olivine, biotite, quartz, feldspar, muscovite, ये जो कुछ खनिज हैं जिनसे बनी हुई चट्टानों से जो मृदा जो है वो बनती है और ये खनिज जो है वो उस मृदा में पाए जाते हैं। अगला मृदा जल, ये भी जो मृदा का प्रमुख संगठक होता है। मृदा कणों के बीच रंध्र अवकाशों में उपस्थित जल को मृदा जल कहा जाता है। प्रत्येक मृदा के रंध्रावकाश अंशतः वायु एवं जल से भरे रहते हैं। तो मिट्टी के जो कण होते हैं उनके बीच में रंध्र यानी छेद होते हैं और इन छेदों में जो है वो जल भर जाता है, जिसको मृदा जल कहा जाता है।
प्रत्येक मृदा के जो रंध्र अवकाश होते हैं उनमें कुछ तो जगह जल भरा हुआ होता है और जो बची हुई जगह वहाँ पे वायु भरी रहती है। यह विद्यमान जल की मात्रा तथा उसकी गुणवत्ता उसमें रहने वाले पौधों तथा जंतुओं को प्रभावित करती है। तो जल जो है वो निश्चित रूप से वनस्पति को भी प्रभावित कर रहा है, प्लस उसमें जो जंतु बैक्टीरिया जो है, छोटे छोटे बैक्टीरिया जो है वो निवास करते हैं मृदा में, उनको भी प्रभावित करती है। जल जो है वो सर्वविलायक माना जाता है। तो विलेय जल ऑक्सीजन को मृदा में लेकर जाता है। तो जल जो है क्योंकि एच टू होता है तो ये ऑक्सीजन जो है वो मृदा में लेकर जाता है। यह मृदा के तापमान को संतुलित अवस्था में रखता है। तो मिट्टी के तापमान का संतुलन बनाए रखने में भी जल सहायक होता है। मृदा में स्थित जल की मात्रा का निर्धारण जल वर्षा यानी जो वर्षा होती है, हिम द्रवित जल की मृदा में अंतঃसंचरण की दर यानी जो हिमानी पिघलती है उससे जो जल प्राप्त होता है वो नीचे कितना रिसता है, उसकी दर किस प्रकार की है, प्लस मृदा की जल धारण क्षमता की मृदा जो है उसकी जल धारण क्षमता, उसके जो कण है वो किस प्रकार के हैं, वो मृदा को में जल धारण कर सकते हैं, कितना जल धारण कर सकते हैं, उसी प्रकार से उसी क्षमता के अनुसार किसी भी मिट्टी के जो कण हैं उनमें जल की मात्रा पाई जाती है। अगला जो संगठक है मृदा का वो है मृदा वायु। मृदा में इसका बड़ा भाग होता है और ये मृदा के कणों तथा पुंज के मध्य जहाँ भी खाली स्थान मिलता है वहाँ पे वायु भर जाती है और मृदा में इसका काफ़ी बड़ा भाग होता है। इनके मध्य व्याप्त रिक्त स्थान जब जल से नहीं भर पाते तो वायु से भर जाते हैं। तो मृदा के जो कण होते हैं उन कणों के मध्य जगह पाई जाती है, रंध्र पाए जाते हैं और रंध्र जो है वो जल से भरे हुए रहते हैं। लेकिन जब वो जल से पूरित नहीं होते तो ऐसी स्थिति में उन रंध्र अवकाशों में वायु जो है वो भर जाती है। आर्द्रताग्राही एवं केशीय जल की उपलब्धता के कारण आपेक्षिक आर्द्रता भी पाई जाती है। तो इसमें जो मृदा है उसमें आर्द्रता भी पाई जाती है। मृदा वायु में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवाणु तथा पौधों को आवश्यक मात्रा में ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड की पूर्ति करती है। अच्छे वातन की पृष्ठीय सतह की मृदा में ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो अठारह से इक्कीस प्रतिशत तक पाई जाती है। अगला टॉपिक जो है आपका इसमें वो है मृदा परिच्छेदिका। भूपृष्ठ तथा नीचे स्थित शैलों के ऊपरी भाग के लंबवत जो संस्तर होते हैं उनको सामूहिक रूप से मृदा परिच्छेदिका कहा जाता है।
मृदा में पाए जाने वाले तत्व कई परतों में मृदा संस्तरों का निर्माण करते हैं, जिनमें सबसे मुलायम एवं समान पदार्थों से बनी हुई परत सबसे ऊपर होती है तथा सबसे कठोर चट्टानें जो है वो सबसे नीचे होती है। तो जब हम भूपृष्ठ पे जो मृदा है और जैसे नीचे शैलों की तरफ हम जाते हैं तो इस लंबवत जो अध्ययन किया जाता है उसमें मृदा में कई संस्तर, कई लेयर्स पाई जाती हैं और इन लेयर्स में जो सबसे ऊपरी जो लेयर्स होती है वो कैसी होती है, मुलायम होती है, समान पदार्थ यानी कि मिट्टी के कण महीन कणों से बनी हुई होती है। और जैसे जैसे नीचे जाते हैं वैसे वैसे जो कणों का आकार है वो बढ़ता जाता है और नीचे चट्टानी स्तर तक पहुंचते पहुंचते वहाँ पे चट्टानी टुकड़े पाए जाते हैं, मृदा जो है वो नहीं पाई जाती है। मृदा परिच्छेदिका को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है। सबसे पहला होता है जैविक संस्तर और जो सेकंड जो है वो खनिज संस्तर। इस स्लाइड में जो आपको दिखाई दे रही है, इस स्लाइड में हम देख रहे हैं मृदा परिच्छेदिका जो है उसका चित्र दिखाया गया है, जिसमें सबसे जो ऊपरी जो स्तर है, जो ऊपरी मृदा मृदा की ऊपरी परत है, इसमें हम देखते हैं कि पेड़ पौधों की जो जड़ें हैं, यहाँ पे पेड़ पौधों का जो विकास है वो इसी मृदा में हो रहा है। इसके बाद में उपमृदा, जहाँ पे अपक्षयित शैल है, पदार्थ है, बालू, गाद, चिकनी मिट्टी जो है वो पाई जाती है। और तीसरा जो स्तर अधस्तर अपक्षयित शैल पदार्थ है, जहाँ पे शैल के मोटे मोटे पदार्थ होते हैं। और जो लास्ट जो कि आधारित शैल स्तर जो सबसे नीचे होता है, ये ऐसे होते हैं जहाँ पे चट्टानें पाई जाती हैं, इनका अपक्षयन नहीं हुआ, यानी कि ये विखंडित नहीं हुई, ये अपने चट्टानी रूप में पाई जाती है। मृदा परिच्छेदिका के दो संस्तर होते हैं, पहला जैविक संस्तर और दूसरा खनिज संस्तर। जैविक जो संस्तर जो होता है वो मृदा परिच्छेदिका का सबसे ऊपरी भाग होता है, सबसे उपजाऊ भाग होता है। पौधों का विकास के लिए जो आवश्यक तत्व होते हैं, आवश्यक पोषक पदार्थ होते हैं, वो इसी में पाए जाते हैं। इसमें जीवित तथा मृत पदार्थ बहुतायत से पाए जाते हैं, विभिन्न जैविक पदार्थ पाए जाते हैं। और ये जो लेयर्स है इनको इंग्लिश के ओ अक्षर से इंगित किया जाता है। अगला खनिज संस्तर, इसका निर्माण अकार्बनिक या अजैविक खनिजों से होता है, यानी कि ये सेकंड जो लेयर है इसका निर्माण जो है वो खनिज पदार्थों से हो रहा है, इसमें जैविक पदार्थ ही नहीं पाए जाते। इस स्तर में ऊपर से लेकर अधस्थल तक विभिन्नताएं पाई जाती हैं और इसे पुनः जो तीन भागों में विभाजित किया जाता है और इसे जो इंग्लिश के वर्ड जो तीन भाग है उनको इंग्लिश वर्ड के अनुसार ए, बी और सी से इंगित किया जाता है। अगला टॉपिक है आपका मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक, यानी वे कौन से कारक हैं जो कि मृदा के निर्माण को, मृदा के विकास को प्रभावित करते हैं।
मृदा के निर्माण की जो प्रक्रिया है वो कई कारकों से प्रभावित होती है। मूल पदार्थ पर जब वर्षा, तापमान, जीव जंतु, उच्चावच तथा समय की अवधि आदि कारक सम्मिलित क्रियात्मक प्रभाव डालते हैं तो मृदा का निर्माण होता है। यानी जब ये सभी कारक मिलकर पेरेंट रॉक जो मूल चट्टान है उस पर कार्य करते हैं तभी मृदा का निर्माण होता है। तो ये मृदा निर्माण तत्व जो है वो निम्नलिखित है। फर्स्ट इसमें है मूल पदार्थ यानी कि चट्टान, ये इसका आधारी पदार्थ होता है। मृदा का निर्माण जो है वो चट्टानों के बिना संभव नहीं होता है। विभिन्न जो अपरदन के कारक हैं उनके द्वारा चट्टान जो है वो टूटती है, विखंडित होती है, छोटे छोटे कणों में विखंडित होती है और इन्हीं छोटे छोटे जो कण होते हैं, जो चट्टानी जो पदार्थ होते हैं, इनसे मृदा का निर्माण होता है। तो जिस चट्टान से मृदा का निर्माण हुआ है और उस चट्टान में जो जो विशेषताएं पाई जाएगी या जो जो खनिज पाई जाएंगी वो ही उससे निर्मित मृदा में पाई जाएगी। दूसरा है जैविक तत्व, कि मृदा जो है वो उपजाऊपन जो है उसका उसके जैविक तत्वों पर डिपेंड करता है। उसमें जो पौधों के अवशेष है, मृत जीव जंतुओं के अवशेष है, वो जितने अधिक होंगे मृदा उतनी अधिक उपजाऊ होती है, उर्वर होती है। तो जैविक तत्व भी जो है मृदा के उर्वरता को प्रभावित करते हैं। अगला जलवायु। जलवायु का मृदा के विकास पर प्रभाव पड़ता है, क्योंकि ठंडे क्षेत्रों की जो मृदा है उसका विकास अलग प्रकार से होता है। जहाँ पे बहुत अधिक जल है, जहाँ पे बहुत अधिक वर्षा हो रही है, तो वर्षा अधिक होने से अपक्षालन की क्रिया होती है, तो मृदा के जो ऊपरी जो जो मृदा वो नष्ट हो जाती है। यदि वर्षा कम हो रही है वहाँ पे जो मृदा अलग प्रकार की पाई जाती है, जैसे डेजर्ट की मृदा जो है वो अलग प्रकार की है। तो जलवायु जो है वो भी मृदा के निर्माण को, मृदा के विकास को प्रभावित करती है। अगला उच्चावच। उच्चावच भी मृदा के विकास को प्रभावित करते हैं। समतल मैदानी भागों में क्या होता है कि वहाँ पे ढाल नहीं होता, जिसकी वजह से मृदा के जो कण है वो आगे की तरफ खिसकते नहीं, एक जगह मृदा रहती है। एक जगह रहने की वजह से क्या होता है कि वहाँ पे मृदा की मोटी परत का विकास होता है और अच्छी जो परत मृदा का निर्माण होता है। जब पहाड़ी भागों में ढाल अधिक होने से मृदा की जो परत है वो काफ़ी पतली होती है, वो आगे की तरफ खिसकती रहती है, तो अच्छी मृदा का विकास नहीं हो पाता है। अगला और जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है समय, कि मृदा का जो विकास है वो समय के संदर्भ में होता है। जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे मृदा में जैविक पदार्थों की आपूर्ति होती है, उसके जो कण है वो और छोटे होते हैं, महीन होते हैं, तो मृदा के जो गुणों में अंतर आता है। और इसके अलावा हवा के द्वारा, जल के द्वारा उसमें और अन्य तत्व जो है वो ऐड कर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से वो उसका जो उर्वरापन जो होता है वो बढ़ता है। तो समय के संदर्भ में भी मृदा का विकास होता है। दिन के जैसे चट्टान है उससे विखंडित हुए कण है उनसे मृदा का जो निर्माण होता है जो कि पहाड़ी क्षेत्रों में होती है, तो वो अपने क्या है शैशव अवस्था में होती है तो वो अपरिपक्व होती है। लेकिन जैसे जैसे उसका विकास होता है, टाइम लेता है, अन्य जो पदार्थ उसमें मिक्स होते रहते हैं, वैसे वैसे मृदा जो है उसका विकास होता है। तो समय भी एक प्रमुख कारक है जो कि मृदा के विकास में सहायता प्रदान करता है। तो आज हमने मृदा किसे कहा जाता है उसके बारे में देखा, परिभाषित किया उसको, मृदा की पृष्ठिका क्या है, उसके संस्तर क्या होते हैं और मृदा का निर्माण जो है उसको किन किन कारकों से प्रभावित होता है उनके बारे में डिटेल से अध्ययन किया। धन्यवाद।